Hello students, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ, Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है free of cost quality education from class K to class twelfth. जी हाँ, सही सुना आपने, किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की कराई जाती है आपको कंप्लीट एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड। तो करना क्या है, आपको यूट्यूब चैनल पर जाना है एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब, जहां पर आपको CBSE बोर्ड से लेकर अदर स्टेट बोर्ड जैसे कि UP board, MP board, Bihar board जैसे कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। यहाँ तक कि आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी यहाँ पर सॉल्व कराए जाते हैं। E-books एंड E-Notes की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट। मेरा नाम है हशमित कौर एंड मैं हूँ आपकी मैथ्स फैकल्टी। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ेंगे Chapter 10, जिसका नाम क्या है, exponents and powers, उसकी एक्सरसाइज 10.1। मतलब एक्सरसाइज 10.1 हम ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में स्टार्ट कर चुके हैं, जिसमें हमने question first to question third solve किए थे। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो सबसे पहले जाके आपको वही वीडियो देखनी है। वो वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक, कमेंट एंड शेयर करना है एंड then फिर आना है इस वीडियो पर, जिसमें हम question 4 to question 7 solve करने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले अगर हम बात करें क्वेश्चन 4 की, तो क्वेश्चन 4 क्या है, इवेल्युएट, मतलब हमें सॉल्व करना है पूरा। क्या देके रखा है, ए की पावर माइनस वन मल्टीप्लाई बाय फाइव की पावर थ्री डिवाइडेड बाय टू की पावर माइनस फोर। ठीक है, तो यहाँ पर क्या देके रखा है, सबसे पहला क्वेश्चन अगर हम देखें, 8 की पावर माइनस वन दे के रखी हुई है, मल्टीप्लाई बाय 5 की पावर 3 दे के रखी हुई है, डिवाइडेड बाय 2 की पावर माइनस फोर दे के रखी हुई है। ठीक है, इतना आया समझ में। अब ये जो 8 है, इस 8 को हम कैसे लिख सकते हैं, इस 8 को हम 2 की पावर 3 लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, क्योंकि 2 की पावर 3 ही 8 होता है। 2 मल्टीप्लाई बाय 2 मल्टीप्लाई बाय 2 करेंगे तो 8 ही आएगा आंसर। ठीक है, एंड उसकी भी पावर क्या देके रखी हुई है, माइनस वन मल्टीप्लाई बाय 5 की पावर 3 एंड यहाँ पे 2 की पावर माइनस फोर। ठीक है, इतना आ गया समझ में। अगर अब हम, हम इसे देखें 2 की पावर 3 एंड उसकी भी पावर माइनस वन, तो हमें समझ में आएगा ये किस फॉर्म में देके रखा हुआ है, ए की पावर m एंड उसकी भी पावर n फॉर्म में देके रखा है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, पावर्स का मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, ए की पावर m n हो जाएगा। ठीक है, इतना आया समझ में। तो यहाँ पर क्या होगा, पावर्स का मल्टीप्लिकेशन 2 की power 3 multiply by minus one multiply by 5 की पावर 3 डिवाइडेड बाय 2 की पावर माइनस फोर। ठीक है, इतना आया समझ में। जैसे ही पावर्स को हम मल्टीप्लाई करेंगे आंसर क्या आएगा, 2 की पावर माइनस थ्री मल्टीप्लाई बाय 5 की पावर 3 डिवाइडेड बाय टू की पावर माइनस फोर, ठीक है। इतना आया समझ में। अब यहाँ पर आप ध्यान से देखो तो आपको समझ में आएगा, यहाँ पर टू की पावर माइनस थ्री है एंड यहाँ पर टू की पावर माइनस फोर है, दोनों ही क्या है, दोनों में बेस सेम है एंड पावर्स अलग अलग है एंड डिवीजन फॉर्म में दे के रखे हुए हैं, ठीक है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है यहाँ पर एक और आइडेंटिटी लग जाएगी। क्या है वो आइडेंटिटी, ए की पावर m divided by a की पावर n करेंगे तो क्या हो जाएगा, पावर्स सब्ट्रैक्ट हो जाएंगी। मतलब अगर बेस सेम है एंड डिवाइडेड का साइन है, ये डिवीजन फॉर्म में दे के रखा है, तो हम क्या करते हैं, बेस को कॉमन ले लेते हैं एंड हम क्या करते हैं, जो पावर्स है उन्हें सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, टू की पावर माइनस थ्री एंड यहाँ पर क्या है, माइनस फोर है, तो माइनस का साइन तो पहले से लगेगा एंड माइनस फोर भी यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। समझ में आया, टू की power minus three and powers minus हो रही है तो माइनस लगा के यहाँ पे दूसरी पावर क्या है, माइनस फोर, ठीक है। इतना आ गया समझ में। एंड then multiply by क्या है, फाइव की पावर थ्री, इतना आ गया समझ में, ठीक है। अब हमें क्या करना है, सॉल्व करना है, ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, यहाँ पर माइनस थ्री आएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, plus four multiply by five की पावर थ्री हो जाएगा, ठीक है। इतना आ गया समझ में। एंड then उसके बाद माइनस प्लस माइनस हो जाता है, फोर माइनस थ्री करेंगे, आंसर क्या आएगा, वन। एंड उसके बाद देखते हैं हम कौन सा नंबर बड़ा है, हमें दिख रहा है फोर बड़ा, फोर के आगे पॉजिटिव साइन है तो वन तो ऑलरेडी पॉजिटिव फॉर्म में है, ठीक है। एंड यहाँ पर क्या है, फाइव की पावर थ्री। अब जब हम फाइव की पावर थ्री को सॉल्व करेंगे ना, five multiply by five multiply by five करेंगे, आंसर क्या आएगा, वन ट्वेंटी फाइव। एंड यहाँ पर टू की पावर वन मतलब टू ही है, टू को जब हम वन ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे आंसर क्या आएगा, टू फिफ्टी हमारा आंसर आएगा। मतलब इस पूरे को सॉल्व करने पे हमारा आंसर क्या आ रहा है, टू फिफ्टी आ रहा है, ठीक है। इतना समझ में आया? आया है तो जल्दी से नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन? अब नेक्स्ट क्या देके रखा है, नेक्स्ट हमें देके रखा हुआ है सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन क्या है, फाइव की power minus one multiply by two की power minus one and then उसके बाद मल्टीप्लाई बाय सिक्स की पावर माइनस वन, ठीक है। इतना आया समझ में? अगर आप ध्यान से देखो आपको समझ में आएगा। यहाँ पर एक आइडेंटिटी लग रही है ए की पावर माइनस एम, तो हम उसे किस फॉर्म में लिख देंगे, वन अपॉन ए की पावर एम फॉर्म में, ठीक है। आपको दिख रहा होगा सारे ही नंबर्स में माइनस एम लिखा हुआ है, मतलब नेगेटिव पावर दे के रखिए, सभी को हम वन अपॉन ए की पावर एम फॉर्म में लिख देंगे, ठीक है। क्या आ जाएगा, वन अपॉन फाइव आ जाएगा।
यहाँ पर क्या आ जाएगा, वन अपॉन फाइव आ जाएगा, ठीक है। पावर पॉजिटिव में हो जाएगी तो यहाँ पर फाइव की पावर वन हो जाएगा, तो फाइव की पावर वन लगाने की ज़रूरत नहीं है, अल्टीमेटली उसका मतलब तो फाइव ही होता है, ठीक है। मल्टीप्लाई बाय सेम यहाँ पर वन अपॉन टू हो जाएगा, ठीक है। देन उसके बाद सेम यहाँ पर वन अपॉन सिक्स हो जाएगा, ठीक है। इतना आ गया समझ में। तो जब हम सॉल्व करेंगे वन वन ज़ा वन होगा, फाइव टू ज़ा टेन हो जाएगा and multiply by one upon six हो जाएगा। जब हम सॉल्व करेंगे वन वन ज़ा वन आएगा एंड टेन सिक्स ज़ा सिक्सटी आ जाएगा, तो हमारा आंसर क्या आ रहा है, वन अपॉन सिक्सटी आ रहा है, ठीक है। इतना आ गया समझ में आया है तो आप इसे नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, question five, find the value of m for which five की पावर m divided by five की power minus three is equal to five की पावर फाइव। अब यहाँ पर हमें m की वैल्यू फाइंड आउट करनी है जो कि क्या है, पावर है, ठीक है, एक्सपोनेंट है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले लिख लेंगे फाइव की power m divided by five की power minus three is equal to five की पावर फाइव, जो हमें क्वेश्चन में दे के रखा है, ठीक है। इतना आया समझ में। आप अगर ध्यान से देखो आपको समझ में आएगा ये किस फॉर्म में है, ए की power m divided by a की पावर n, तो हम उसे किस फॉर्म में लिख देंगे, ए की power m minus n form में। मतलब इस, आ, मतलब इस क्वेश्चन में ये आइडेंटिटी फॉलो हो रही है जिसमें हमें बेस तो इक्वल दिख रहे हैं लेकिन पावर्स अलग अलग हैं, तो हम क्या करेंगे, डिवीजन का साइन है तो पावर्स क्या हो जाएंगी, सब्ट्रैक्ट हो जाएंगी एंड बेस को हम कॉमन ले लेंगे, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर फाइव हम कॉमन ले लेंगे एंड यहाँ पर m आएगा माइनस एंड यहाँ पर कौन सी पावर है, माइनस थ्री है, ठीक है। पावर्स को हम सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं एंड इक्वल टू के इस तरफ क्या है, फाइव की पावर फाइव है, ठीक है। जैसे ही हम सॉल्व करते हैं तो m प्लस फाइव की पावर m प्लस थ्री हो जा रहा है एंड यहाँ पर फाइव की पावर फाइव है, ठीक है। इतना आ गया समझ में। अब यहाँ पर अगर आप देखो इक्वल टू के दोनों ही तरफ हमें फाइव जो बेस है वो क्या दिख रहा है, इक्वल दिख रहा है, कॉमन दिख रहा है, दोनों ही सेम है। तो इसका मतलब क्या है, जब ये दोनों बेस सेम है तो पावर्स भी एक दूसरे के इक्वल होंगी, इन दोनों की पावर्स भी इक्वल होंगी। मतलब यहाँ पर जो पावर है m प्लस थ्री वो किसके इक्वल हो जाएगी, इसकी पावर के इक्वल हो जाएगी, जो कि क्या है, फाइव है। ये जो पावर है ये इसके इक्वल आ जाएगा, ठीक है, आ गया समझ में। तो यहाँ पर जब हम सॉल्व करेंगे प्लस थ्री अपोजिट साइड चला जाएगा तो माइनस थ्री हो जाएगा, तो फाइव माइनस थ्री यहाँ पर हो जाएगा, तो m की पावर क्या हो जाएगी, m की पावर यहाँ टू हो जाएगी। फाइव माइनस थ्री कितना होता है, टू होता है, तो m की पावर यहाँ पे क्या आ रही है, m की वैल्यू क्या आ रही है, टू आ रही है, ठीक है। आ गया समझ में आया है तो आप इसे भी नोट डाउन कर लीजिए।
कर लिया आपने नोट डाउन। अब नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट अगेन क्वेश्चन सिक्स क्या बोल रहा है, हमें इवेल्युएट करना है, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, सबसे पहले बड़ा ब्रैकेट है, देन ब्रैकेट में one upon three and then उसकी पावर क्या है, माइनस वन है, देन माइनस का sign and one upon four and उसकी पावर क्या है, माइनस वन है, देन बड़ा ब्रैकेट क्लोज एंड उसकी भी पावर माइनस वन दे के रखी हुई है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम देखें हमें क्या दिख रहा है, हमें दिख रहा है यहाँ पर एक आइडेंटिटी फॉलो हो रही है। क्या है वो आइडेंटिटी, अगर ए अपॉन बी की पावर माइनस एम है तो हम उसे किस फॉर्म में लिखेंगे, सबसे पहले तो रेसिप्रोकल हो जाएगा ए अपॉन बी का, बी अपॉन ए हो जाएगा, ठीक है, एंड पावर क्या हो जाएगी, पॉजिटिव हो जाएगी, ठीक है। इतना आया समझ में। तो हमें दिख रहा है वन अपॉन थ्री की power minus m and one upon four की पावर माइनस वन किस फॉर्म में है, ए अपॉन बी की पावर माइनस एम फॉर्म में है, ठीक है। हम उसे इस फॉर्म में लिख देंगे, कैसे, वन अपॉन थ्री का क्या हो जाएगा, रेसिप्रोकल हो जाएगा, थ्री अपॉन वन हो जाएगा, ठीक है। पावर क्या है, पावर माइनस वन है तो पॉजिटिव हो जाएगी, वन हो जाएगी, ठीक है। इतना आया समझ में। एंड यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर भी रेसिप्रोकल हो जाएगा वन अपॉन फोर का एंड पावर पॉजिटिव हो जाएगी, वन हो जाएगी, ठीक है। एंड उसके बाद पावर माइनस वन भी है, ठीक है। सॉल्व करने पे हम देखेंगे अगर वन अपॉन थ्री की पावर, थ्री अपॉन वन की पावर वन है तो थ्री अपॉन वन ही आएगा एंड यहाँ पर फोर अपॉन वन ही आएगा, ठीक है। एंड इसकी इन दोनों की भी पावर क्या है, मतलब पूरे ब्रैकेट के बाद यहाँ पे पावर माइनस वन लगी हुई है, ठीक है। थ्री माइनस फोर करेंगे तो आंसर क्या आएगा, डिनोमिनेटर में वन वन है तो हम डायरेक्टली थ्री माइनस फोर लिख सकते हैं एंड पावर क्या है, माइनस वन। तो प्लस माइनस माइनस होता है, फोर माइनस थ्री करेंगे आंसर आएगा वन। फिर हम देखते हैं कौन सा नंबर बड़ा है, हमें फोर दिख रहा है बड़ा, तो यहाँ पर फोर के आगे नेगेटिव साइन है, आंसर में भी नेगेटिव साइन लग जाएगा एंड यहाँ पर क्या आ जाएगा, माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। इतना आ गया समझ में। अब उसके बाद यहाँ पर हमें दिख रहा है कि कौन सी आइडेंटिटी लग रही है, ए की पावर अगर माइनस एम है तो हम उसे वन अपॉन ए की पावर एम फॉर्म में लिखेंगे, है ना। तो माइनस वन की पावर माइनस एम है जो कि किस फॉर्म में है, ए की पावर माइनस एम फॉर्म में, हम उसे वन अपॉन ए की ए की पावर एम फॉर्म में लिख देंगे। मतलब क्या आ जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे आ जाएगा वन अपॉन माइनस वन, ठीक है, और पावर पॉजिटिव हो जाएगी, यहाँ पर पावर वन लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो बेसिकली आंसर क्या आ रहा है, माइनस वन हमारा आंसर आ रहा है। क्या आ रहा है आंसर, आंसर हमारा आ रहा है माइनस वन, ठीक है। आ गया समझ में? आया है तो जल्दी से नोट डाउन कर लीजिए।
कर लिया नोट डाउन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सेकंड क्वेश्चन क्या दे के रखा है, फाइव अपॉन एट जिसकी पावर क्या है, माइनस सेवन है, ठीक है, मल्टीप्लाई बाय एट अपॉन फाइव जिसकी पावर क्या है, माइनस फोर है, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सी आइडेंटिटी लग रही है, यहाँ पर लग रही है अगर ए अपॉन बी है एंड उसकी पावर माइनस एम है तो हम क्या करेंगे, ए अपॉन बी को रेसिप्रोकल कर देंगे, बी अपॉन ए कर देंगे एंड पावर क्या हो जाएगी, पावर पॉजिटिव हो जाएगी, मतलब एम हो जाएगी। इतना आ गया समझ में। अब यहाँ पर क्या करेंगे, फाइव अपॉन एट की पावर माइनस सेवन है जो कि ए अपॉन बी की पावर माइनस एम फॉर्म में दे के रखा है। सेम ऐसे ही एट अपॉन फाइव की पावर माइनस फोर है, ये भी ए अपॉन बी की पावर माइनस एम फॉर्म में दे के रखा है। हम इन दोनों को ही इस फॉर्म में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, फाइव अपॉन एट का रेसिप्रोकल हो जाएगा eight upon five and power positive हो जाएगी, मतलब सेवन हो जाएगी, ठीक है। देन उसके बाद मल्टीप्लाई बाय, यहाँ पर भी रेसिप्रोकल हो जाएगा एट अपॉन फाइव का तो फाइव अपॉन एट हो जाएगा एंड पावर क्या है यहाँ पे फोर है, ठीक है। इतना आगे समझ में, पावर यहाँ पर भी पॉजिटिव हो गई। अब यहाँ पे एक आइडेंटिटी लग रही है, कौन सी आइडेंटिटी लग रही है, अगर ए की पावर m है, बी की पावर m है, तो हम ए अपॉन बी एंड क्या कर लेते हैं, पावर को कॉमन ले लेते हैं। अगर बेस अलग अलग है लेकिन पावर सेम है तो हम ए अपॉन बी ले लेंगे एंड पावर को कॉमन लिख देंगे, ठीक है। इतना आ गया समझ में। यहाँ पर हम देख पा रहे हैं एट अपॉन फाइव की पावर सेवन किस फॉर्म में लिखा हुआ है, ए अपॉन बी की पावर एम फॉर्म में लिखा हुआ है। सेम ऐसे ही फाइव अपॉन एट की पावर फोर किस फॉर्म में लिखा है, इसी फॉर्म में लिखा है। हम दोनों को ही इस फॉर्म में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा एट की पावर सेवन एंड फाइव की पावर सेवन, ठीक है। मल्टीप्लाई बाय क्या आ जाएगा, फाइव की पावर फोर एंड एट की पावर फोर। इस फॉर्म में हमने दोनों को ही कन्वर्ट कर दिया। अब हम क्या करेंगे, ये जो बेस बेस सेम दिख रहा है ना, हम एक साइड ले लेंगे, मतलब एट की पावर सेवन एंड एट की पावर फोर एक साइड, मल्टीप्लिकेशन का साइन, फाइव की पावर फोर एंड फाइव की पावर सेवन एक साइड ले लेंगे, ठीक है। इतना आ गया समझ में। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर हम देख पा रहे हैं eight upon seven divided by eight upon four दे के रखा है, तो यहाँ पर कौन सी आइडेंटिटी यूज़ हो रही है, अगर ए की पावर m है डिवाइडेड बाय ए की पावर n है, तो यहाँ पर बेस सेम है तो हम क्या करेंगे, पावर्स को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, m माइनस एन कर देंगे, ठीक है। इतना आ गया समझ में।
तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एट एंड उसके बाद पावर सब्ट्रैक्ट हो जाएंगी, सेवन माइनस फोर हो जाएगा, दोनों ही पावर्स को हम क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। सेम यहाँ पर हमें दिख रहा है बेस सेम है, पावर्स अलग है, यहाँ पर भी यही आइडेंटिटी फॉलो होगी, हम पावर्स को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, मतलब फाइव की पावर फोर माइनस सेवन हो जाएगा। इतना आ गया समझ में। अब हम सॉल्व कर देंगे, सेवन माइनस फोर तो थ्री होगा, मतलब एट की पावर थ्री हो जाएगी, एंड प्लस माइनस माइनस होता है, सेवन माइनस फोर करेंगे थ्री आएगा। फिर हम देखेंगे कौन सा नंबर बड़ा है, सेवन बड़ा है, सेवन के आगे नेगेटिव साइन है, यहाँ पर भी नेगेटिव साइन लग जाएगा। इतना आ गया समझ में। अब आगे क्या करना है, अब हमें दिख रहा है फाइव अपॉन माइनस थ्री किस फॉर्म में है, ए की पावर अगर माइनस वन है, माइनस एम है तो वन अपॉन ए की पावर एम हो जाएगी, ठीक है। फाइव की पावर माइनस थ्री है तो हम उसे इस फॉर्म में लिख देंगे, ठीक है। इतना आया समझ में। तो क्या हो जाएगा, एट की power three multiply by one upon five की पावर थ्री हो जाएगा, ठीक है। इतना आया समझ में। अब सॉल्व करने पे एट की पावर थ्री एंड फाइव की पावर थ्री आ रही है, मतलब eight multiply by eight multiply by eight हो जाएगा, divided by five multiply by five multiply by five हो जाएगा। एट एट ज़ा क्या होता है सिक्सटी फोर, एंड सिक्सटी फोर को जब हम एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या आएगा, एट फोर ज़ा थर्टी टू, थ्री कैरी यहाँ पे, एट सिक्स ज़ा कितना होगा forty eight, forty eight plus three करेंगे क्या होगा फिफ्टी वन हो जाएगा, मतलब फाइव वन टू आंसर आ रहा है, तो यहाँ पर फाइव वन टू लिख देंगे। देन उसके बाद फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव एंड ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा क्या होता है वन ट्वेंटी फाइव होता है। तो हमारा आंसर क्या आ रहा है five one two divided by one twenty five, ठीक है। ये क्या आ गया हमारा आंसर आ गया, ठीक है। इतना आया समझ में आया है तो आप जल्दी से इसे भी नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन? और वीडियो अच्छी लग रही है तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है एंड शेयर कर देना है, ठीक है। अब क्वेश्चन सेवन देख लेते हैं। क्वेश्चन सेवन क्या है, सिंप्लीफाई। सिंप्लीफाई का फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई बाय टी की power minus four divided by five की power minus three multiply by ten multiply by T की पावर माइनस एट, जिसमें दे के रखा है कि टी की पावर जीरो, सॉरी टी जो है वो ज़ीरो के इक्वल नहीं है, ठीक है। इतना आया समझ में। तो सबसे पहले क्वेश्चन जो लेकर देकर रखा हुआ है ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई बाय टी की पावर माइनस फोर, तो इसमें अगर हम देखें ट्वेंटी फाइव को, ट्वेंटी फाइव को हम कैसे लिख सकते हैं, फाइव की पावर टू में भी लिख सकते हैं, तो हम वही करेंगे। यहाँ पर हम लिख देंगे फाइव की पावर टू, क्योंकि फाइव को जब हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे अल्टीमेटली आंसर क्या आएगा, ट्वेंटी फाइव ही आएगा। कोशिश करना जब भी आपको ऐसे क्वेश्चंस दे के रखे हो ना एंड पावर फॉर्म में अगर कोई नंबर नहीं दे के रखा है तो हम कोशिश करेंगे कि उसे पावर फॉर्म में या जितना स्प्लिट कर सकें, जितना डिवाइड कर सकें, उतना ही हमारे लिए अच्छा है। तो ट्वेंटी फाइव को हमने फाइव की पावर टू में डिवाइड कर दिया, ठीक है। देन उसके बाद क्या है, मल्टीप्लाई बाय टी की power minus four, then divided by five की पावर माइनस थ्री है एंड देन उसके बाद टेन दे के रखा है। अब हम टेन को कैसे लिख सकते हैं, टेन को हम लिख सकते हैं two multiply by five form में, तो हमने वो लिख दिया, ठीक है। देन उसके बाद टी की पावर क्या है, टी की पावर माइनस एट है। इतना समझ में आया। अब हमें क्या करना है, अब देख लीजिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर फाइव की पावर टू है एंड यहाँ पर क्या है, यहाँ पे फाइव की पावर माइनस थ्री है, ठीक है। दोनों ही क्या है, डिवीजन फॉर्म में है, तो इसमें कौन सी आइडेंटिटी लग जाएगी, अगर ए की पावर एम है डिवाइडेड बाय ए की पावर एन हो जाएगा तो हम क्या करेंगे, पावर्स को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, मतलब m माइनस एन हो जाएगा, ठीक है। इतना आया समझ में। तो यहाँ पर बेस हमें दिख रहा है कि दोनों में ही फाइव है, सेम है, पावर्स अलग अलग हैं, तो पावर्स क्या हो जाएंगी, सब्ट्रैक्ट हो जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, फाइव की पावर टू माइनस एंड दूसरी पावर क्या है, माइनस थ्री है, ठीक है। एंड यहाँ पर टी की power minus four and two multiply by five multiply by T की पावर माइनस एट, ठीक है। तो जब हम इसे सॉल्व कर रहे हैं, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, तो टू प्लस यहाँ पे थ्री हो जाएगा, मल्टीप्लाई बाय टी की power minus four divided by two multiply by five multiply by T की पावर माइनस एट, ठीक है। तो जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो फाइव की पावर क्या हो जाएगी, फाइव की पावर फाइव हो जाएगी, मल्टीप्लाई बाय टी की पावर माइनस फोर, ठीक है। साथ साथ में सारे, सारे मतलब बहुत सारी यहाँ पे आइडेंटिटीज लगेंगी, हमें साथ साथ में नहीं लगानी है, पहले एक को पूरा सॉल्व करना है, फिर दूसरे पे आना है, फिर तीसरे पे आना है, ठीक है। देन उसके बाद टू की power two multiply by five and multiply by T की पावर माइनस एट, ठीक है। अब अगर ध्यान से देखो यहाँ पर फाइव जो है, यहाँ पर भी फाइव है, यहाँ पर फाइव की पावर कुछ नहीं दे के रखी है, मतलब फाइव की पावर क्या है, वन है, एंड यहाँ पर फाइव की पावर क्या है, फाइव है। तो सेम यही आइडेंटिटी लग जाएगी, बेस सेम है एंड दोनों ही डिवीजन फॉर्म में है, तो क्या हो जाएंगे, जो पावर्स हैं वो सब्ट्रैक्ट हो जाएंगी, ठीक है। तो मतलब फाइव की पावर फाइव माइनस यहाँ पे पावर वन है तो यहाँ पर वन ले लेंगे, मल्टीप्लाई बाय टी की पावर क्या है, माइनस फोर है, divided by two multiply by T की पावर क्या हो जाएगी, माइनस एट हो जाएगी, ठीक है। इतना आया समझ में।
इसको एंड इसको हमने इस आइडेंटिटी से सॉल्व करने की कोशिश करी है, तो फाइव माइनस वन करेंगे तो क्या आ जाएगा, फाइव की पावर फोर हो जाएगा, मल्टीप्लाई बाय टी की power minus four divided by two multiply by T की पावर माइनस एट, ठीक है। इतना आया समझ में। अब अगर ध्यान से देखो यहाँ पर टी की पावर माइनस फोर है, यहाँ पे टी की पावर माइनस एट है, T and T base same है लेकिन पावर्स अलग है। हम सेम यहाँ पर अप्लाई कर देंगे ये वाली आइडेंटिटी जहाँ पे टी, टी की power minus four divided by T की पावर माइनस एट है, तो पावर्स क्या हो जाएंगी, सब्ट्रैक्ट हो जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पर फाइव की पावर फोर मल्टीप्लाई बाय टी की पावर माइनस फोर, सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं हम, दूसरी पावर क्या है माइनस एट, डिवाइडेड बाय क्या है, डिवाइडेड बाय टू है, ठीक है। सॉल्व करेंगे, फाइव की पावर फोर आएगा, मल्टीप्लाई बाय टी की power minus four, minus minus plus हो जाएगा, plus three divided by two है, ठीक है। इतना आया समझ में। देन उसके बाद फाइव की power four multiply by T की पावर क्या होगी, माइनस प्लस माइनस होता है, ठीक है। माइनस प्लस क्या हो जाता है, यहाँ पर एट है, ठीक है, ये, ये एट है, क्या है ये, ये एट है, माइनस प्लस माइनस होता है, एट माइनस फोर करेंगे तो आंसर क्या आएगा, फोर आएगा। उसके बाद हम देखते हैं कौन सा नंबर बड़ा है, हमें दिख रहा है एट बड़ा, एट के आगे पॉजिटिव साइन है तो फोर जो कि पावर है वो ऑलरेडी पॉजिटिव फॉर्म में है, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पे क्या है, यहाँ पे टू है। अब फाइव की पावर फोर दे के रखी है, मतलब फाइव को हमें क्या करना है, फोर टाइम्स मल्टीप्लाई करना है, एंड टी की पावर क्या है, फोर है, डिवाइडेड बाय क्या है, टू है। फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव होता है, ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा वन ट्वेंटी फाइव होता है, एंड जब हम वन ट्वेंटी फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर क्या आएगा, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, टू कैरी यहाँ पे, फाइव टू ज़ा टेन, टेन प्लस टू कितना हो जाएगा ट्वेल्व, वन कैरी यहाँ पे, फाइव वन ज़ा फाइव प्लस वन सिक्स, क्या आ रहा है आंसर, सिक्स ट्वेंटी फाइव आ रहा है। तो जब हम सिक्स ट्वेंटी फाइव को टी की पावर फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या आएगा, सिक्स ट्वेंटी फाइव टी की पावर फोर डिवाइडेड बाय टू, मतलब मेन आंसर हमारा क्या आ रहा है, सिक्स ट्वेंटी फाइव टी की पावर फोर डिवाइडेड बाय टू, ठीक है। आया समझ में, मतलब इस पूरे को सॉल्व करने पे हमारा आंसर ये आ रहा है। इतना आ गया समझ में, आया है तो जल्दी से नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन। अब नेक्स्ट क्या देके रखा है क्वेश्चन सेकंड, थ्री की power minus five multiply by ten की power minus five multiply by one twenty five divided by five की power minus seven multiply by six की पावर माइनस फाइव, ठीक है।
तो इसे हम कैसे लिख लेंगे, थ्री की पावर माइनस फाइव है मल्टीप्लाई बाय, अब यहाँ पे टेन है, टेन को हम कैसे लिख सकते हैं, two multiply by ten form में लिख सकते हैं एंड जिसकी पावर क्या दे के रखी है, माइनस फाइव दे के रखी है। मल्टीप्लाई बाय वन ट्वेंटी फाइव को हम कैसे लिख सकते हैं, फाइव की पावर थ्री फॉर्म में लिख सकते हैं, क्योंकि फाइव को हम जब थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करते हैं तभी तो वन ट्वेंटी फाइव आता है। देन उसके बाद डिवाइडेड बाय फाइव की पावर माइनस सेवन है एंड मल्टीप्लाई बाय सिक्स की पावर माइनस फाइव दे के रखी है। अब हम सिक्स को भी स्प्लिट करके लिख सकते हैं, two multiply by three and उसकी पावर क्या है, माइनस फाइव, ठीक है। अब ये जो दोनों हमने स्प्लिट करके रखे हैं, डिवाइड करके लिखे हैं, तो इसमें एक आइडेंटिटी फॉलो हो रही है, क्या, ए की power m multiply by multiply by b की पावर m, तो क्या होता है, ए को बी से मल्टीप्लाई कर दिया जाता है एंड पावर क्या हो जाती है, कॉमन हो जाती है, ठीक है। आया समझ में? तो ये जो दोनों फॉर्म है ये इसमें ले देकर रखे हुए हैं, मतलब a multiply by b and power क्या है, m है, a multiply by b and power क्या है, m है। हम क्या करेंगे, इन्हें हम इस फॉर्म में लिख देंगे, ठीक है, स्प्लिट करके लिख देंगे, ठीक है। तो क्या आएगा यहाँ पे, थ्री की power minus five multiply by two की पावर माइनस फाइव हो जाएगी एंड यहाँ पर टेन नहीं आएगा, यहाँ पे फाइव आएगा, यहाँ पर क्या आएगा, फाइव आएगा, क्योंकि टू फाइव से टेन होता है, ठीक है। देन उसके बाद फाइव की पावर क्या हो जाएगी, minus five multiply by five की पावर क्या हो जाएगी, थ्री डिवाइडेड बाय फाइव की पावर क्या है, माइनस सेवन मल्टीप्लाई बाय, यहाँ पर भी सेम यही आइडेंटिटी लगेगी, तो टू की power minus five multiply by three की पावर माइनस फाइव हो जाएगा, ठीक है। इतना आ गया समझ में। अब हम क्या करेंगे, जैसे थ्री की पावर माइनस फाइव है, यहाँ पर भी थ्री की पावर माइनस फाइव है, वो एक साथ लिख देंगे। देन टू की पावर माइनस फाइव है, यहाँ पर भी टू की पावर माइनस फाइव है, वो भी एक साथ लिख देंगे। देन उसके बाद फाइव की पावर माइनस फाइव है एंड यहाँ पे फाइव की पावर माइनस सेवन है, इन्हें भी साथ में लिख देंगे। मतलब थ्री की power minus five multiply by two की power minus five multiply by five की पावर माइनस फाइव, देन उसके बाद मल्टीप्लाई बाय फाइव की पावर थ्री डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा, यहाँ पर हम इसके नीचे लिख देते हैं थ्री की पावर माइनस फाइव एंड इसके नीचे लिख देते हैं टू की पावर माइनस फाइव एंड इसके नीचे लिख देते हैं फाइव की पावर माइनस सेवन, ठीक है, और कुछ तो है नहीं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम आइडेंटिटीज़ का यूज़ करेंगे। कैसे, हमें दिख रहा है दोनों में ही बेस है, थ्री की बाय थ्री की power minus five and three की पावर माइनस फाइव दोनों किस फॉर्म में है, डिवीजन फॉर्म में है एंड बेस क्या है, सेम है, पावर्स पावर्स भी वैसे सेम है लेकिन डिवीजन फॉर्म में है, तो इसमें हम एक आइडेंटिटी लगा सकते हैं, डायरेक्टली कैंसिल आउट भी कर सकते हैं, लेकिन आइडेंटिटीज़ का हम यूज़ कर रहे हैं तो उसी के साथ चलेंगे, ठीक है। कौन सी आइडेंटिटी लग जाएगी, ए की power m डिवाइडेड बाय ए की पावर एन, तो क्या होती है, पावर्स सब्ट्रैक्ट हो जाती है, एम माइनस एन हो जाता है, ठीक है। इतना आया समझ में। तो यहाँ पर सेम वही हो जाएगा, थ्री माइनस फाइव है पावर, देन माइनस हो जाएगा, दूसरी पावर क्या है, माइनस फाइव है, ठीक है। इतना आया समझ में। यहाँ हम साइड में कर लेते हैं, यहाँ पर थ्री की पावर माइनस फाइव है, पावर्स माइनस हो रही है, माइनस लगेगा एंड दूसरी पावर भी माइनस फाइव है, ठीक है। सेम यहाँ पर देखिए तो यही आइडेंटिटी लगेगी, यहाँ पर भी हम कर देते हैं मल्टीप्लाई बाय टू की पावर माइनस फाइव है, माइनस लगेगा बीच में एंड दूसरी पावर क्या है, वो भी माइनस फाइव है, ठीक है। फिर यहाँ पर भी वही आइडेंटिटी हम लगा देंगे, फाइव की पावर माइनस फाइव है एंड माइनस का साइन लगेगा एंड यहाँ पर माइनस सेवन है। मतलब तीनों ही कंडीशन में, तीनों ही कंडीशन में क्या हो रहा है, तीनों ही कंडीशन में सेम यही आइडेंटिटी फॉलो हो रही है। तो हम भले एक एक करके करें या हम एक साथ कर दें चलेगा, लेकिन कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, ठीक है। आ गया समझ में। अब बच क्या रहा है यहाँ पर, मल्टीप्लाई बाय फाइव की पावर थ्री बच रहा है, ठीक है। इतना आया समझ में। अब हम क्या करेंगे, सॉल्व कर देते हैं, ब्रैकेट सॉल्व करेंगे। यहाँ पर माइनस फाइव है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस फाइव हो जाएगा। यहाँ पर टू है, माइनस फाइव है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा एंड यहाँ पे फाइव आ जाएगा। देन उसके बाद यहाँ पर फाइव है, यहाँ पर माइनस फाइव है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यहाँ पे सेवन आएगा, मल्टीप्लाई बाय फाइव की पावर थ्री हो जाएगा। इतना आ गया समझ में। अब हमें क्या करना है, सॉल्व कर देना है। हमें क्या दिख रहा है, माइनस प्लस माइनस होता है तो फाइव माइनस फाइव थ्री की पावर ज़ीरो हो जाएगा। माइनस प्लस माइनस होता है, फाइव माइनस फाइव टू की पावर भी ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि फाइव माइनस फाइव तो ज़ीरो ही होता है ना। देन उसके बाद multiply by minus plus minus होता है, सेवन माइनस फाइव क्या हो जाएगा, यहाँ पर टू आ जाएगा, मतलब फाइव की पावर क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी। देन हम देखते हैं कौन सा नंबर बड़ा है, हमें दिख रहा है सेवन बड़ा। सेवन के आगे पॉजिटिव साइन है, मतलब जो ये टू है वो ऑलरेडी पॉजिटिव फॉर्म में ही दे के रखा हुआ है, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पर क्या हो जाएगा, फाइव की पावर थ्री। अब यहाँ पे थ्री की पावर ज़ीरो है, टू की पावर ज़ीरो है, तो दोनों में ही एक आइडेंटिटी लग रही है, वो क्या है, अगर ए की पावर ज़ीरो है तो आंसर क्या आता है, वन आता है, ठीक है। तो थ्री की पावर ज़ीरो है, आंसर आएगा वन, टू की पावर ज़ीरो है, आंसर आएगा वन, एंड देन उसके बाद फाइव की पावर टू है, मल्टीप्लाई बाय फाइव की पावर थ्री है, ठीक है। सॉल्व करने पे क्या बच रहा है, फाइव की power two multiply by five की पावर थ्री। अब यहाँ पर भी क्या लग रही है, एक आइडेंटिटी लग रही है। कौन सी है वो आइडेंटिटी, अगर ए की पावर m है मल्टीप्लाई बाय ए की पावर n है, तो हम क्या करते हैं, पावर्स को ऐड कर देते हैं। जहाँ पर हमें बेस सेम दिख रहे हैं एंड पावर्स अलग अलग दिख रही हैं, जैसे कि यहाँ पे टू एंड यहाँ पे थ्री है, तो हम क्या करते हैं, बेस को कॉमन लेते हैं एंड पावर्स को हम ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा एंड पावर्स क्या है, टू प्लस थ्री, तो यहाँ पर टू प्लस थ्री आ जाएगा, ठीक है। आया समझ में? पावर्स को ऐड किया तो फाइव की पावर यहाँ पे क्या आ गई है, फाइव की पावर यहाँ पे फाइव आ गई है, ठीक है। तो बेसिकली हमारा आंसर यहाँ पे क्या बन रहा है, हमारा आंसर बन रहा है फाइव की पावर फाइव, ठीक है। इतना आ गया, समझ में आया है तो जल्दी से नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन? तो यहाँ पे होती है हमारी वीडियो कंप्लीट। एक्सरसाइज 10.1 हम पूरे तरीके से कंप्लीट कर चुके हैं। एक्सरसाइज 10.1 के question first to question three जो है वो प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको सॉल्व कराया था and question four to question seven हमने इस वीडियो में की है। तो आपको क्या करना है, पहले वो वीडियो देखनी है एंड then फिर इस वीडियो पे आना है। दोनों ही कंटिन्यूएशन में आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी, ठीक है। आ गया समझ में? और हर एक क्वेश्चन अगर आपको समझ में आया है तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना है एंड then फिर जाना है यूट्यूब चैनल पर एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब। ये रहे हमारी एप्लीकेशन, ये रहे हमारी वेबसाइट एंड ये रहे हमारे टॉप कोर्सेज जो आपको प्रोवाइड कराते हैं free of cost quality education. E books and E notes की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। एंड ये रहे हमारे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp, Twitter, आप इन पे भी जाके विजिट कर सकते हैं एंड कर सकते हैं Magnet Brains को फॉलो। अब इससे नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको क्या पढ़ाने वाली हूँ ये जानने के लिए करना क्या होगा, यूट्यूब चैनल पर जाके कर देना होगा Magnet Brains को subscribe. Thank you so much.